अज़ीम प्रेमजी के प्रेरक विचार। एक, सफलता दो बार मिलती है, एक बार दिमाग में और फिर हकीकत में। दो, आउटसोर्सिंग या वैश्विक सोर्सिंग के बारे में महत्वपूर्ण बात यह है कि यह प्रतिभा का लाभ उठाने, उत्पादकता में सुधार करने और कार्यचक्र को कम करने के लिए एक बहुत शक्तिशाली उपकरण बन जाता है। थ्री, सभी व्यवसाय का अंतिम उद्देश्य लाभ कमाना है, लेकिन वह लाभ नैतिक और सदाचारपूर्ण तरीकों से आना चाहिए। फोर, कुछ करने का हमेशा एक बेहतर तरीका होता है, इसे खोजें। पांच, उद्यमिता सिखाई नहीं जा सकती, लेकिन सीखी जा सकती है। छह, इनोवेशन का मतलब अलग अलग चीजें करना नहीं है, बल्कि चीजों को अलग तरीके से करना है। सात, किसी संगठन की सीखने की क्षमता और उस सीख को तेजी से क्रियान्वित करना परम प्रतिस्पर्धी लाभ है। आठ, आप अपना अतीत नहीं बदल सकते, लेकिन आप एक बेहतर भविष्य जरूर बना सकते हैं। नौ, नेतृत्व जिम्मेदारी लेने के बारे में है, बहाने बनाने के बारे में नहीं। विश्वास किसी भी रिश्ते का मूल आधार है, चाहे वह व्यक्तिगत हो या पेशेवर। दस, ईमानदारी कोई सशर्त शब्द नहीं है। यह हवा में नहीं उड़ता या मौसम के साथ बदलता नहीं है। यह आपकी स्वयं की आंतरिक छवि है, और यदि आप वहां देखते हैं और एक ऐसे व्यक्ति को देखते हैं जो धोखा नहीं देगा, तो आप जानते हैं कि वह कभी धोखा नहीं देगा। इलेवन, न्यायपूर्ण, शांतिपूर्ण और समावेशी समाज के निर्माण के लिए शिक्षा एक आवश्यक आधार है। ट्वेल्व, अपने आप को दूसरों की सीमित कल्पना तक सीमित न रखें। कभी भी अपने सपनों से कम पर समझौता न करें। थर्टीन, असफलताओं में कोई शर्म की बात नहीं है। असफलताएं आपकी सफलता की राह में केवल पत्थर भर हैं। चौदह, उत्कृष्टता की दौड़ में कोई अंतिम रेखा नहीं होती। फिफ्टीन, आउटसोर्सिंग ने हमें तेजी से बढ़ने और बहुत तेजी से लाभप्रदता हासिल करने में सक्षम बनाया है। सोलह, असफलता हमारी शिक्षक होनी चाहिए, न कि हमारा उपक्रमकर्ता। असफलता विलंब है, हार नहीं। यह एक अस्थायी चक्कर है, कोई अंतिम पड़ाव नहीं। सेवनटीन, किसी कंपनी की सबसे बड़ी संपत्ति उसके लोग होते हैं। अठारह, अच्छी कंपनियां जरूरतें पूरी करेंगी, महान कंपनियां बाजार बनाएंगी। उन्नीस, किसी कंपनी के लिए एक ब्रांड किसी व्यक्ति के लिए प्रतिष्ठा की तरह होता है। आप कठिन कार्यों को अच्छे से करने का प्रयास करके प्रतिष्ठा अर्जित करते हैं। बीस, पैसे की असली ताकत उसे देने की ताकत है। इक्कीस से, हालांकि आपका धन शक्ति के साथ आ सकता है, आप उस शक्ति के साथ जो करते हैं वही परिभाषित करता है कि आप कौन हैं। ट्वेंटी, अलग अलग लोगों के लिए सफलता के मायने अलग अलग होते हैं। मेरे लिए यह दूसरों के जीवन में सकारात्मक प्रभाव डालने के बारे में है। तेईस, हर दिन अपने आप से पूछने के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यह है, मैंने आज क्या सीखा?